आईना झूठ नहीं बोलता। एक छोटी सी लड़की थी, उसका नाम था सोनपरी। वो बात बात पर गुस्सा होती थी। उसकी माँ उसे हमेशा समझाती रहती कि सोनपरी बेटा, इतना गुस्सा करना अच्छी बात नहीं है, लेकिन फिर भी उसके स्वभाव में कोई बदलाव नहीं आया। एक दिन सोनपरी अपना होमवर्क करने में व्यस्त थी। उसके टेबल पर एक सुंदर सा फूलों से सजा पॉट रखा था। तभी उसके छोटे भाई का हाथ उस पॉट से जा टकराया और गिरने पर उसके कई टुकड़े हो गए। अब क्या था, सोनपरी गुस्से से बौखला उठी। तभी वहां उसकी मां ने एक आईना लाकर उसके सामने रख दिया। अब गुस्से से भरी सोनपरी ने अपनी शक्ल आईने में देखी, जो कि गुस्से में बहुत ही बुरी लग रही थी। अपना ऐसा बिगड़ा चेहरा देखते ही सोनपरी का गुस्सा छूमंतर हो गया। तब उसकी माँ ने कहा, देखा सोनपरी, गुस्से में तुम्हारी शक्ल आईने में कितनी बुरी लगती है, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता। अब सोनपरी को पता चल गया था कि गुस्सा करना कितना बुरा होता है। तभी से उसने गुस्सा न करने का एक वादा अपने आप से किया। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।